Hello and welcome to your favourite channel BRAINO SOLUTIONS. देखो बच्चों, आज हम करेंगे Chapter 6 Lines and Angles का एक्सरसाइज 6.1 क्वेश्चन नंबर 1। ठीक है, क्या कह रहे हैं इसमें कि देखो ए बी और सी डी दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ओ। ठीक, फिर ये कह रहे हैं angle AOC plus angle BOE, इन दोनों का सम तुम्हारा 70 डिग्रीज है। ठीक है, BOD तुम्हारा ये वाला एंगल 40 डिग्रीज है, तो तुम्हें angle BOE निकालना है। ठीक है, तो देखो बेटा, अगर ये एंगल तुम्हारा 40 डिग्रीज है, angle BOD, ठीक है, तो ये वाला angle AOC, ये दोनों आपस में क्या है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हैं। ठीक है, तो मैं कह सकती हूँ कि angle AOC, angle AOC is equal to angle BOD। क्यों? क्योंकि they are vertically opposite angles. हमेशा इसका रीज़न लिख दिया करो ब्रैकेट में। ठीक है, तो angle AOC तुम्हारा कितना आ जाएगा, 40 डिग्रीज। ठीक है, क्लियर है। अब ये देखो AB is a straight line, AB तुम्हारी एक स्ट्रेट लाइन है। ठीक है, स्ट्रेट लाइन पे एंगल कितना होता है, सम ऑफ एंगल्स 180 डिग्रीज होता है। Therefore angle AOC plus angle COE plus angle EOB, ये कितना हो जाएगा, 180 डिग्रीज। EOB ना करके इसको BOE कर लो, एक ही बात है, क्योंकि क्वेश्चन में BOE पूछे ना तो इजी हो जाएगा। ठीक है, देखो ये स्ट्रेट लाइन है, इसके ऊपर इस एंगल, इस एंगल, इस एंगल का सम कितना होगा बेटा, 180 डिग्रीज हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो देखो यहाँ से हमको पता है दैट एंगल, अच्छा BOE तो नहीं आया अभी, AOC plus angle COE, और देखो AOC plus BOE, इन दोनों का सम कितना है, 70 डिग्रीज। तो मैं यहाँ से इन दोनों का सम 70 डिग्रीज लिख दूँ, this is equal to 180 degrees. तो angle COE तुम्हारा कितना हो जाएगा, 180 माइनस 70, ये हो जाएगा 110 डिग्रीज। ठीक है, क्लियर है। हमें यहाँ से ये वाला तो मिल गया, दिस इज 110 डिग्रीज। ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं ज़रा, अब BOE कैसे निकलेगा। अब देखो ये COB, ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये एंगल 110 डिग्रीज, ये तुमसे पूछा गया है E, है ना, ये एंगल पूछा गया है, दिस इज 40 डिग्रीज। तो we know that CB is a straight line, CB is a straight line, तो देयरफॉर क्या होगा, angle COE plus angle EOB plus angle D O B ये कितना हो जाएगा तुम्हारा 180 डिग्रीज। ठीक है, तीनों का सम 180 हो जाएगा। ये कितना है तुम्हारा 110। ई ओ बी तुम्हें फाइंड आउट करना है। डी ओ बी कितना है तुम्हारा 40 डिग्रीज। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ से तुम्हारा angle BOE कितना हो जाएगा 180 माइनस 150, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 30 डिग्रीज। ठीक है, angle BOE कितना आ गया तुम्हारा 30 डिग्रीज, राइट। चलो अब एक और सवाल है इसमें, ये पूछ रहे हैं, अब बताओ तुम लोग reflex angle COE, reflex angle COE का मतलब क्या होता है? देखो angle COE तो ये हो गया तुम्हारा, ठीक है, reflex angle COE का मतलब होता है ये वाला एंगल, ठीक है। तो इसके लिए क्या करा जाता है, जो COE है 360 में से उसी को सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है, आगे समझ में। ये अगर एंगल है तुम्हारा x, तो रिफ्लेक्स ऑफ x कितना हो जाएगा 360 माइनस एक्स, ठीक है, तो 360 माइनस 110 ये हो जाएगा 250 डिग्रीज। ठीक है, I hope ये अच्छे से समझ में आया होगा। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 2 पर इसके।